वैरीकोसील के बारे में हम सिंपल बात करेंगे। वैरीकोसील बेसिकली अगर आप एज ए पेशेंट ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको पता होगा कि लेफ़्ट साइड में पहले ही मिलता है हमें वैरीकोसील, तब उसके बाद वो राइट साइड में जाता है। मोस्ट ऑफ द पेशेंट को हम यही देखते हैं कि लेफ़्ट साइड में वैरीकोसील हुआ तो राइट साइड में वैरीकोसील जा रहा है। अब कुछ पेशेंट्स होते हैं जिनको लेफ़्ट साइड वैरीकोसील डिटेक्ट होता है रिपोर्ट्स में, बट उनको पेन जो होता है वो राइट साइड होता है। देखो सिंपल सी बात बोलूँगा मैं आपको, वैरीकोसील का पेन रेडिएटिंग होता है, ठीक है, वो रेडिएट होता है, वो ऊपर नाभि की तरफ भी जाता है, पैरों की तरफ भी जाता है, और हमारे इग्नाइल एरिया मतलब जहाँ पर thighs और हमारा पेल्विक पोर्शन का बीच में मैच होता है, ये इस वाले में एरिया में, इस एरिया में भी पेन जाता है, रेडिएट होता है। और वैसे ही लेफ्ट साइड का अगर वैरीकोसील डिटेक्ट हुआ है तो वो राइट साइड भी जा सकता है, ठीक है। तो ये उनके लिए जो कहते हैं कि सर मेरे को लेफ्ट साइड में वैरीकोसील है बट मेरे को पेन हमेशा राइट साइड होता है, ये उनका आंसर है कि अगर आपको पेन राइट साइड हो रहा है तो वो radiating pain भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कि राइट साइड वाला वैरीकोसील डेवलप हो गया। तो बायलेटरल को समझो, बायलेटरल वैरीकोसील जब तक रिपोर्ट्स आपकी पुष्टि नहीं कर देती कि हाँ भाई आपको वहाँ पर भी कोई पैनीफॉर्म फॉर्म क्रिएट हो रही है या वहाँ पर वेन जो है वो मोटी हो रही है या वहाँ पर भी कोई डायमीटर मेंशन हो रहा है, तब तक आप समझे ही नहीं कि वहाँ पर कोई वैरीकोसील है। क्योंकि बहुत सारे पेशेंट्स ये सोच लेते हैं कि सर पहले लेफ्ट साइड में वैरीकोसील था, मैंने टेस्ट वगैरह करवा रखे महीने भर पहले, बट अब मेरे को राइट साइड में भी पेन होना चालू हो गया तो मेरा राइट साइड वाला वैरीकोसील डेवलप हो गया। और जब हम रिपोर्ट्स करवाते हैं, जब हम अल्ट्रासाउंड करवाते हैं तो उसमें हमें नहीं डिटेक्ट होता कि वो राइट साइड में एक्चुअली में वैरीकोसील डेवलप हुआ है। अब सिंपल सी बात करेंगे कि वैरीकोसील को मेंटेन आराम से किया जा सकता है। हम मैं नहीं चाहता कि आप कहीं से ट्रीटमेंट लें, बट आप उसको मेंटेन कर सकते हैं, चाहे वो बायलेटरल वैरीकोसील हो, चाहे वो लेफ्ट साइड का हो, चाहे वो राइट साइड का हो। राइट साइड वाला जो वैरीकोसील होता है बहुत रेयर मिलते हैं, लेफ्ट साइड के मैक्सिमम मिलते हैं, ठीक है, और बायलेटरल भी मिल जाते हैं, बट राइट साइड वाले वैरीकोसील बहुत रेयर मिलते हैं। सिंपल आप समझिए कि उसकी फॉर्मेशन कैसे हुई है, वैरीकोसील की फॉर्मेशन कैसे हुई है। बेसिकली आपकी वेन के अंदर रिफ्लक्सेस क्रिएट हुआ है। रिफ्लक्सेस माने कि, कि वहाँ पर रिवर्सल फ्लो स्टार्ट हुआ है। रिवर्सल फ्लो कि वो वहाँ पर गोल घूम के खून जो है वो रिवर्सल फ्लो की तरफ या दोबारा से घूम के उसी धारा में घूम रहा है जिस धारा से वो आया था। सिंपल। अब जहाँ पर भी वो राउंड लेगा या जहाँ पर भी वो घुमाएगा खून को, वहाँ पर क्या होगा, वेन का साइज़ बढ़ जाएगा, ठीक है। अब देखा जाए तो veins एक नहीं होती हमारे उस पार्ट पे, उस पार्ट पे मल्टीपल veins होती हैं। तो मल्टीपल veins जो होती हैं वो ज़रूरी नहीं है कि सारी की सारी veins में, अगर आप रिपोर्ट्स में देखते होगे तो उसमें वो मैक्सिमम डायमीटर देते हैं। अगर आप चेक करो कभी अपनी आपके पास रिपोर्ट्स होगी तो उसमें देखना मैक्सिमम डायमीटर देते हैं वो जो उन veins में से सबसे ज़्यादा मोटी होगी, समझे? ऐसा नहीं है कि सारी veins को वो वैरीकोसेल डिटेक्ट करते हैं। अगर सारी वेन को वैरीकोसेल डिटेक्ट करेंगे तो सर्जरी में सारी की सारी वेन थोड़ी ना काट देंगे, कोई एक वेन काटेंगे, सिंपल सी बात है, या दो वेन काटेंगे, या दो वेन को नॉट लगा देंगे, बांध देंगे, चिपका देंगे, कॉटरी कर देंगे। सारी जो चीज़ें होती है वो सिंगल एक या दो या तीन वेन पे होंगी, जो सबसे ज़्यादा फूली होगी उसी पे अटैक किया जाता है, रादर देन और veins को वो छेड़ा भी नहीं जाता। तो सिंपल वहाँ पर रिफ्लक्सेस क्रिएट हुए, जिसकी वजह से उसने अपना डायमीटर बड़ा किया, और डायमीटर बड़ा करने की वजह से वो आपको दिक्कत देना स्टार्ट कर देता है। अब मान लीजिए अगर कोई रिवर्सल फ्लो दे रहा है, जो आपके टेस्टिकल्स को एक्चुअली एनर्जी की नीड थी, जिस खून से वो पहले ले चुका है वही खून दोबारा से घूम के उसके पास आ रहा है दोबारा एनर्जी देने के लिए, तो एनर्जी थोड़ी ना लेगा, वो क्या करेगा, उसको एक्सेप्ट ही नहीं करेगा। जब उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा तो वो क्या करेगा, अपनी पावर को धीरे धीरे कम करना स्टार्ट कर देगा। जैसे कि मान लीजिए अगर मेरे को खाना टाइम पे मिल रहा है, सारी चीज़ें मेरे को टाइम पे मिल रही है, तो मैं चल रहा हूँ फिर रहा हूँ, आपसे बात कर पा रहा हूँ। अगर यही चीज़ मेरे को खाना ही लैक मिलेगा, या आप ऐसा समझ लीजिए कि बार बार जो मैं खाना खा रहा हूँ वही मेरे मुंह में आ रहा है, फिर मैं वही खा रहा हूँ, फिर मेरे मुंह में आ रहा है, फिर मैं वही खा रहा हूँ, तो मेरी ज़िंदगी चलेगी थोड़ी ना। सेम सिनेरियो हमारे टेस्टिकल्स ऑर्गन के साथ होता है कि वहाँ पर क्या होता है, दोबारा से घूम के अगर वही खून दोबारा से आ रहा है और उसको यूटिलाइज़ करने की कोशिश कर रहा है, बट वो यूटिलाइज़ नहीं कर पा रहा और वो धीरे धीरे एनर्जी लैक में चली जाएगा, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि हार्मोन इम्बैलेंस नॉर्मल है। टेस्टिस का काम है कि वो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन दे आपको, उसमें थोड़ा लैक हो जाएगा, ठीक है। दूसरा स्पर्म प्रोडक्शन, उसमें लैक हो जाएगा, जब मेरे को एनर्जी नहीं मिल रही तो मैं प्रोड्यूस कैसे करूँगा, ठीक है। थर्ड कि वहाँ पर पेन जनरेशन चालू, क्योंकि क्या हो गया, बार बार घूमने की वजह से क्या हो गया कि वहाँ की वॉल्स ख़राब हुई, वॉल्स ख़राब हुई, वॉल्स ने इन्फ्लेमेशन क्रिएट करी। मान चलो, मान के चलो आपके हाथ में मैं बार बार मारता रहूँगा, आज नहीं तो कुछ टाइम बाद आपको क्या होगा, दर्द होना चालू हो जाएगा, सूजना चालू हो जाएगा। सेम सिनेरियो समझ लो कि बार बार वहाँ पर घूमने की वजह से, वहाँ की वॉल्स ख़राब होने की वजह से वो धीरे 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 करके आपको दर्द देना चालू कर देते हैं। अब बहुत से पेशेंट मुझसे ये भी पूछते हैं कि वैरीकोसील में मेरे को पेन नहीं होता, बायलेटरल वैरीकोसील है बट पेन नहीं होता। तो सिंपल सा सिनेरियो है, ज़रूरी नहीं है कि पेन आपको आज हो, परसों हो या कल हो। ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स आते हैं जिनको पेन आज तक हुआ ही नहीं, बट वैरीकोसील डिटेक्ट हुआ आफ्टर सीमन एनालिसिस, कि जब उन्होंने सीमन एनालिसिस करवाया तो उनके सीमन एनालिसिस की रिपोर्ट में फ्लक्चुएशन आई, स्पर्म काउंट कम थे। बाद में फर्दर उन्होंने चार पांच जांच करवाई तो उसमें पता चला कि वैरीकोसील डिटेक्ट हुआ है, बट आज तक उनको ना कोई सिम्टम मिला, ना कोई पेन मिला, ना कोई ऐसा डिस्टर्बेंस मिली। तो वहाँ पर हमें थोड़ा सा टफ हो जाता है। हम भी अगर जैसे कोई भी डॉक्टर होता है उसको ये पता चलता है कि मैं जैसे मैं आपके साथ हूँ कि मैं आपको कोई एक मेडिसिन देता हूँ या कोई दवाई देता हूँ, वहाँ पर क्या होता है मेडिसिन का एक इम्पैक्ट मिलेगा हमें, क्या मिलेगा, उसके आंसर्स मिलेंगे, उसके क्या मिलेंगे मेरे को रिवर्ट बैक मिलेगा कि पहले क्या था और अब क्या है। समझ लीजिए अगर आप एक हफ्ते में एक बारी पेन में आते हो या आप पूरे महीने में सिर्फ चार बारी पेन में आते हो वैरीकोसील में, तो वहाँ पर हमें क्या होगा कि चार बारी पेन था, फ्रीक्वेंसी कैसी है, क्या चार बारी में से एक बारी पेन हुआ या हुआ ही नहीं। तो ये हम एक जजमेंट लगाते हैं कि वहाँ पर एक्चुअली हील हो रहा है या नहीं हो रहा।
ये बेसिक हमारा एक स्टडी करने का तरीका। अगर हील हो रहा है तो वो पेन को ख़त्म करेगा, वहाँ की इन्फ्लेमेशन ख़त्म करेगा, वहाँ के ब्लड के फ्लो को बेटर करेगा, बर्निंग सेंसेशन देगा, टेस्टिकल्स थोड़े से बर्न अप होंगे, ऐसे लगेगा थोड़े हीट हीट हो रहे हैं। ये थोड़ी हम चेक करने की कोशिश करते हैं, पेशेंट से पूछने की कोशिश करते हैं ऐसा कुछ फील हो रहा है या नहीं हो रहा। फिर उसके बाद जब हम रिपोर्ट्स करवाते हैं तो वो हमको हमारे फेवर में मिलती है या आपके फेवर में मिलती है। जैसे कि अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ बिफोर और आफ्टर की रिपोर्ट, उसको देखिए, पॉज करके देखिए कि बिफोर क्या था और आफ्टर क्या है, आफ्टर ट्रीटमेंट। तो सिंपल हमने करना क्या है कि ब्लड के फ्लो को बेटर करना है, दूसरा इन्फ्लेमेशन को कम करना है, थर्ड हम कुछ एक्सरसाइज कर सकते हैं नॉर्मल, जो मैंने अब दिखा भी रखी है वैरीकोसील में कौन-कौन सी एक्सरसाइज बहुत हेल्पफुल होती है। मोस्ट ऑफ द पेशेंट को वैरीकोसील में कॉन्स्टिपेशन मिलती है, कब्ज़ की शिकायत रहती है, तो कब्ज़ को हील अप करने के लिए मल आसन बनाया गया है। मल आसन करोगे तो निकल जाएगा, या इंडियन सीट पे बैठ के स्टूल पास करने की आदत डाल सकते हैं। तो ये कुछ एक्टिविटीज़ आप नॉर्मल डे टू डे की रूटीन में चेंजेस करके भी अपने आप को सॉर्टेड रख सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं वैरीकोसील को। ज़रूरी नहीं है कि आपको ट्रीटमेंट की रिक्वायरमेंट है, मैं नहीं कहता कि आपको ट्रीटमेंट की रिक्वायरमेंट है, बट ट्रीटमेंट करवाना अच्छी बात है, बट अगर आज की डेट में आप नहीं करवा पा रहे किसी भी इशू की वजह से, जैसे आर्मी के पेशेंट्स होते हैं, आर्मी के पेशेंट्स को इतना टाइम नहीं होता कि वो डॉक्टर को फॉलो पूरा ढंग से कर पाए, ठीक है, ट्रीटमेंट लंबा चलता है, नहीं कर पाते वो फॉलो, तो वहाँ पर क्या करें, सिर्फ नॉर्मल अपनी डे टू डे की एक्सरसाइजेस चेंज कर ले। आप समझ लीजिए कि दिन में दो बारी आप ये एक्सरसाइज करनी ही करनी, एनी how कैसे भी। तो ये एक्सरसाइज का लिंक जो है वो मैं नीचे अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और आप उसको जाइए, फॉलो कीजिए, डे टू डे की रूटीन में लाइए और उसी से अपने वैरीकोसील को हील होते हुए देखिए, पेन में रिलीफ होते हुए देखिए और आपके जो हार्मोन इम्बैलेंस हो रहे हैं उसमें सुधार होते हुए देखिए, वो आप खुद चेक कर सकते हैं। इसी के साथ अगर आपको वैरीकोसील की कैसी भी प्रॉब्लम हो, समझ रहे हो कि कैसी भी दर्द है, नहीं है दर्द, या आपको लग रहा है कि वो लेफ़्ट साइड का था बट राइट साइड में पेन हो रहा है, तब भी आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मेरे से आस्किंग कर सकते हैं। नीचे दिए हुए नंबर पे मेरे को कॉल कर सकते हैं या WhatsApp कर सकते हैं अपनी रिपोर्ट्स को, ठीक है, और मेरी टीम से बात कर सकते हैं। अब मेरे पास सॉल्यूशन होगा तो मैं डेफिनेटली आपको सॉल्यूशन दूंगा। इसी के साथ अगर मेरी लाइन बिजी जा रही हो या कॉल्स नहीं लग पा रही हो, क्योंकि बहुत सारे पेशेंट मेरे को यही कंप्लेंट करते हैं कि आपकी लाइन बिजी रहती है, आपके कॉल लगती नहीं है, आप आज फ़ोन पे बात हुई है तो आपके लंबे तीन तीन चार चार दिन वेट करना पड़ जाता है। तो मैंने उन सब चीज़ों को थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश की है। चाहता हूँ कि आप मेरे को कॉल कीजिए, मेरी टीम से बात कीजिए और एक कंसल्ट करके एक राइट सॉल्यूशन दीजिए। तब तक के लिए नमस्कार, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो पे। बट ये रिपोर्ट ज़रूर जानिए कि बिफोर और आफ्टर में कितना वेरिएशन है, ठीक है। नमस्कार।